नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आपको उज्जैन से चित्तौड़ गाड़ी जो पूर्व में वीरभूमि एक्सप्रेस चलती थी उसके स्लॉट पर चलाए जाने के लिए प्रस्तावित थी। वर्ष 2020 जीरो बेस टाइम टेबल की वजह से इसका संचालन वाया नागदा रतलाम होकर नहीं हो पा रहा था, लेकिन इसको चलाने हेतु जो आईआरटीटीसी बैठक हुई उसमें वाया फतेहाबाद बड़नगर का रूट फाइनल किया गया। लेकिन विभिन्न कारणों की वजह से यह गाड़ी लगभग तीन साल तक अटकी रही, लेकिन सितंबर महीने में इसको रेलवे बोर्ड के द्वारा अप्रूवल दे दिया गया है और उम्मीद बंधी है कि यह गाड़ी जल्दी पटरी पर दौड़ती नजर आएगी। लेकिन और कोई ट्रेन होती दूसरे रूट की होती या वंदे भारत गाड़ी होती तो यह गाड़ी तुरंत आनन फानन में हफ्ते भर की प्लानिंग के बाद ही दौड़ने लगती। लेकिन यह एक साधारण मेमू गाड़ी है और एक आम क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करती है, इसमें आम लोग सफ़र करेंगे, तो ऐसे में यह गाड़ी इतनी जल्दी नहीं दौड़ पाई जैसा कि उम्मीद थी। परंतु अब मौका आ गया है इस गाड़ी को पश्चिम रेलवे को कहीं से भी रेक का इंतजाम करके जल्द से जल्द दौड़ा देना चाहिए, क्योंकि काफ़ी लंबी मांग है। उज्जैन से बड़नगर रतलाम का जो सेक्शन है उस पर अभी तक एक भी यात्री गाड़ी का लाभ नहीं मिल पा रहा है। थोड़ी सी विसंगति इस जो टाइम टेबल जारी हुआ इसमें नजर आ रही है। प्रमुख स्टॉप इसमें नहीं दर्शाए गए हैं, जैसे कि बड़नगर, पिपलिया मंडी, जावद रोड, मल्हारगढ़ आदि स्टॉप जो महत्वपूर्ण जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करते हैं वह नहीं दर्शाए गए हैं। परंतु उम्मीद है कि आगे आने वाले समय में जो फाइनलाइज्ड समय सारणी आएगी उसमें यह स्टॉप होंगे। आईआरटीटीसी की तीनों बैठकों में जो टाइम टेबल भेजे गए हैं उस ज़्यादातर स्टेशनों पर स्टॉप दर्शाए गए थे जो रूट है, और करोड़ों रुपए खर्च करने के पश्चात भी जो फतेहाबाद बाईपास सेक्शन बनाया गया है उस सेक्शन का भी कोई उपयोग रेलवे नहीं कर पा रहा है। पूर्व में जो ट्रेनें इस रूट पर संचालित होती थी मेमू गाड़ियां, उनका भी रेक दूसरे जोन में ट्रांसफ़र कर दिया गया। यह जो हमारा रतलाम मंडल है इसके साथ पश्चिम रेलवे का सौतेला बर्ताव लगातार सामने आता रहा है। मंडल से चलने वाली मेमू गाड़ियों में कोचेस कम करना हो या फिर डेमू गाड़ियों में कोचेस कम करना हो, भंगार डेमू गाड़ियां लगातार रूट पर दौड़ाई जा रही हैं, आए दिन वह बंद हो जाती हैं, फिर भी उनकी सुध भी पश्चिम रेलवे नहीं ले रहा है। और जो भी नई गाड़ियां चलाने से संबंधित गतिविधियां हैं केवल उनकी वंदे भारत के लिए ही फेवर नज़र आता है। आम लोगों की गाड़ियों चलाने के लिए वे लोग बिल्कुल भी अपनी गंभीरता नहीं दिखा रहे हैं। काफ़ी परेशानी में क्षेत्र की जनता सफ़र कर रही है। विभिन्न एक्सप्रेस गाड़ियों में जगह नहीं रहती है पैर रखने की, स्लीपर डब्बों में यदि यात्री गलती से चढ़ जाता है तो जुर्माने की कार्यवाही होती है। ऐसे में संवेदनशीलता दिखाते हुए रेलवे जल्द से जल्द इस गाड़ी का शुभारंभ करे।
और भी जो भी क्षेत्र में कनेक्टिविटियाँ रेलवे की काफ़ी पिछड़ी हुई, जैसा कि हम कई बार उजागर करते रहते हैं, रतलाम से भोपाल के लिए और इंदौर से भोपाल के लिए सुबह के वक्त गाड़ियाँ नहीं हैं। इन जो गैप है इनको पूरा करने के लिए रेलवे प्रयास करे। सक्रिय भूमिका मालवा रेल फैन क्लब के द्वारा निभाई गई है, जिसने कि इस मुद्दे को कभी भी ठंडा नहीं होने दिया। उनके सदस्यों के द्वारा इस ट्रेन की मांग बड़नगर होकर ही चलाने की की गई। वैसे यह गाड़ी कभी भी किसी भी रूट से चलती तो क्षेत्रवासियों को फ़ायदा मिलता, लेकिन जैसा कि रेलवे का जो ब्लॉक है दोपहर के वक्त दो ग्यारह बजे से दो बजे तक, उस ब्लॉक पीरियड में यह गाड़ी नागदा एरिया से नहीं गुजर सकती थी। इस वजह से इसको वाया फतेहाबाद बड़नगर होकर ही प्रस्तावित किया गया। तो अब जल्द से जल्द उम्मीद है कि इस गाड़ी को पटरी पर दौड़ते हुए हम सभी देखना चाहते हैं, क्योंकि जनता तो लगभग नाउम्मीद हो चुकी है कि यह गाड़ी कभी पटरियों पर चलती हुई दिखेगी या कभी वे लोग चलते हुए देख पाएंगे, क्योंकि जो आपसी खींचतान हमने विभिन्न अवसरों पर देखी है उससे निकलकर अब यह मौका आ चुका है कि जनता को यह जो करोड़ों रुपए खर्च करके सेक्शन बनाया गया है फतेहाबाद बाईपास बड़नगर वाला, इससे ट्रेनें चलाई जाएं, क्योंकि जो हमारा नागदा वाला रतलाम वाला सेक्शन है वह 130 किलोमीटर प्रति घंटा वर्तमान में चल रहा है और आगे इसका उन्नयन 160 किलोमीटर तक भी किया जाएगा। ऐसे में उस रूट पर ट्रेनों की और मालगाड़ियों की अधिकता काफ़ी है, इसलिए इस बड़नगर होकर जाने वाले रूट का अधिक से अधिक उपयोग किया जाना चाहिए। इस ओर रेलवे ध्यान दे। और यह जो खुशी की खबर निकलकर सामने आई है, तीन महीने बीतने के पश्चात भी अब तक यह सुविधा नहीं मिली है, तो नए साल में जो आगामी लोकसभा चुनाव है उसके पूर्व यह सौगात जनता को मिल जाए तो काफ़ी फ़ायदा पब्लिक को मिल सकता है। मालवा रेल फैन क्लब को एक बार हम फिर से आप सभी की ओर से धन्यवाद देते हैं, जो पूरे रतलाम मंडल की विभिन्न समस्याओं के लिए समय समय पर कार्य करता रहता है। इस बारे में आप अपनी राय कमेंट के माध्यम से हमें जरूर दें। आप सभी का धन्यवाद।